खबरें सुनाना हमेशा एक प्रिविलेज रहा, खबरें सुनाना हमेशा अच्छा लगा, लेकिन आज बेहद दुखद खबर के साथ आपके सामने हूँ। एक बहुत दुर्भाग्यपूर्ण खबर आपके सामने लेकर आया हूँ, जिससे पूरा देश आज गमगीन है। आज पूरा देश दुख में है। हर तरफ एक ही बात हो रही है कि देश ने आज एक असाधारण योद्धा को खो दिया। आज देश ने एक महान योद्धा को खो दिया। आज देश ने उस व्यक्ति को खो दिया कि जिसने हमारी भारतीय सेना को मजबूत करने का काम किया। आज देश ने उस महान योद्धा को खो दिया जिसने नए भारत की तस्वीर पूरी दुनिया के सामने रखी। आज देश ने उस असाधारण योद्धा को खो दिया कि जिसने दुनिया को बताया कि अब नया भारत आ चुका है और ये नया भारत किसी से भी ना तो डरता है और ना किसी को भी डराता है। लेकिन अगर हमारे साथ कुछ गलत करने की कोई सोचता है तो उसको मुंहतोड़ जवाब देने की भी हिम्मत रखता है। आज उस व्यक्ति का हमारे बीच से यूं चला जाना पूरे देश के लिए एक दुखदाई खबर है, लेकिन इसको सहन करना भी हम सभी की मजबूरी है। लेकिन दर्शकों, पूरी कहानी, पूरी क्या कुछ घटना में क्या कुछ रहा, एक एक बात पर आऊंगा, हर चीज आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आपको एक बात बता दूं कि दर्शकों, कभी भी शूरवीर कभी भी शूरवीर हमारे बीच से नहीं जाते, कभी भी शूरवीरों का अंत नहीं होता, कभी भी शूरवीरों की मौत नहीं होती। शूरवीर एक सुनहरा तारा बनकर आकाश गंगा में विराजमान रहते हैं और धरती पर धरती पर उनकी शौर्य गाथाएं गाई जाती हैं। ऐसे ही शूरवीर हमारे देश के सी डी एस, या यूं कहूं कि हमारे देश के पहले सी डी एस जिन्होंने भारतीय सेना की तस्वीर पेश की, वो भारतीय सेना जो सर्जिकल स्ट्राइक करना जानती है, वो भारतीय सेना जो बड़े बड़े ऑपरेशंस को अंजाम देना जानती है, वो भारतीय सेना जो म्यांमार के बॉर्डरों पर जो कुछ भी चल रहा था मसला उसको सुलझाना जानती है, वो भारतीय सेना जो घर में घुसकर सबक सिखाना जानती है, वो भारतीय सेना जो दुश्मनों की छाती पर चढ़कर वार करना जानती है। उस भारतीय सेना का कायाकल्प करने वाले सी डी एस जनरल बिपिन रावत हमारे बीच नहीं रहे।
उस भारतीय सेना का कायाकल्प करने वाले सी डी एस बिपिन रावत जी, उनकी धर्म पत्नी और बका बाकी तमाम अधिकारी और अन्य सैन्य बल के जवान आज हमारे बीच नहीं रहे। दर्शकों, आज दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट के वक्त हमारे पास एक खबर आई। खबर ये थी कि तमिलनाडु के कुन्नूर में नीलगिरी जो फॉरेस्ट है, जो इलाका पड़ता है, जो जंगल है नीलगिरी के, वहां पर एक हादसा होता है। हादसे में हेलीकॉप्टर में आसमान में ही आग लग जाती है और वो हेलीकॉप्टर जमीन पर आ गिरता है। उस हेलीकॉप्टर पर चौदह लोग सवार थे, जिनमें से तेरह लोगों की मौत हो चुकी है। एक जिनका इलाज जारी है और हालत गंभीर बताई जा रही है। दर्शकों, ये सब कुछ आज बताते हुए काफी दुख पीड़ा महसूस हो रही है, लेकिन यही सत्य है। जहां एक तरफ पूरा देश कह रहा है कि काश ये घटना गलत साबित हो और काश ये सब झूठ हो, और आज हम पहली बार कह रहे हैं कि काश जो कुछ मैं कह रहा हूं, जो कुछ हम आपको खबर दिखा रहे हैं, काश वो भी गलत हो। ये बड़े भावुक पल हैं पूरे देश के लिए, हमारे लिए, आपके लिए, एक सौ पैंतीस करोड़ देशवासियों के लिए, क्योंकि भारतीय सेना का सुप्रीम कमांडर आज हमारे बीच नहीं रहा। दर्शकों, कारगिल के युद्ध के बाद से एक मांग पूरे देश में उठी थी। कहा गया था कि एक चीफ होना चाहिए जो तीनों सैन्य टुकड़ियों का नेतृत्व करेगा कारगिल युद्ध के बाद से। लेकिन यह चीज संभव हो सकी दो हज़ार उन्नीस में दिसंबर में, जब पहली बार देश को एक नया सी डी एस मिला, चीफ डिफेंस स्टाफ, वो थे जनरल बिपिन रावत साहब। जनरल बिपिन रावत साहब का इतिहास शौर्य गाथाओं से भरा हुआ है। उनके दो साल का कार्यकाल भी पूरा हो चुका था, लेकिन उससे पहले ही वो हम सबको छोड़कर चले गए। दर्शकों, इंडियन एयरफोर्स के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट किया गया है जिसमें बताया गया है कि group captain Varun Singh, directing staff at D S S C, वो गंभीर रूप से घायल हैं और इस वक्त अंडर ट्रीटमेंट हैं मिलिट्री हॉस्पिटल वेलिंगटन में, वेलिंगटन जहां पर यह पूरा हादसा हुआ। दर्शकों, इंडियन एयरफोर्स के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से बताया गया है कि I A F M I one seven V five ये जो हेलीकॉप्टर था जो कि यूज हुआ है, जिसका इस्तेमाल किया गया है सर्जिकल स्ट्राइक्स में, जिसका इस्तेमाल किया जाता है बड़े ऑपरेशंस में, उसी हेलीकॉप्टर पर आज चौदह लोग सवार थे और ये सभी चौदह लोग वेलिंगटन में डिफेंस सर्विसेज स्टाफ का एक कॉलेज है जहां पर गेस्ट लेक्चर देने जा रहे थे और फैकल्टीज और स्टूडेंट्स को वहां के संबोधित करने जा रहे थे। ये एक जाना माना बहुत प्रतिष्ठित कॉलेज है डिफेंस सर्विसेज का, डिफेंस सर्विसेज स्टाफ कॉलेज के नाम से जाना जाता है, जो कि वेलिंगटन में स्थित है। यहां पर एक लेक्चर होना था। यहां पर नीलगिरी हिल्स में ये जो कॉलेज है वो स्थित है। यहां पर फैकल्टी और स्टूडेंट्स को एड्रेस करने जा रहे थे जनरल बिपिन रावत साहब। उनके साथ उनकी धर्मपत्नी मधुलिका जी भी साथ में थी और इसके साथ तमाम अन्य लोग भी मौजूद थे। लेकिन बड़ी दुर्घटना हो गई और बारह बज के पंद्रह मिनट के आसपास ये जो विमान था, ये जो हेलीकॉप्टर था, दुर्घटनाग्रस्त हो गया, जमीन पर आ गया। उसके बाद से पूरा देश एक ही प्रार्थना कर रहा था, भगवान के साथ दुआएं कर रहा था, दुआओं में याद कर रहा था, प्रार्थनाओं में याद कर रहा था जी जनरल बिपिन रावत के साथ साथ जितने भी लोग उस हेलीकॉप्टर में सवार थे सब सकुशल लौट सके। लेकिन बड़ी पीड़ा के साथ, बड़े दुख के साथ और बड़े भारी मन के साथ आपको यह खबर देनी पड़ रही है कि जनरल बिपिन रावत साहब हमारे बीच नहीं हैं, उनकी धर्मपत्नी मधुलिका हमारे साथ नहीं हैं और इसके अलावा ग्यारह अन्य लोगों की भी मौत हुई है। बाकी एक अधिकारी, सैन्य अधिकारी, उनकी हालत गंभीर है और वो अभी फिलहाल सैनिक अस्पताल में अपना इलाज करवा रहे हैं। ग्राफिक्स हमारे प्रोड्यूसर के द्वारा बनाए गए हैं, ग्राफिक्स के जरिए भी आपको कुछ बेहतर जानकारी देने की मुमकिन कोशिश करेंगे। सबसे पहले आपको बता दें कि सोलह मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को पौड़ी गढ़वाल में जनरल बिपिन रावत साहब का जन्म हुआ था। तो Uttarakhand से थे जनरल बिपिन रावत साहब। शिमला के सेंट एडवर्ड्स स्कूल से पूरी पढ़ाई की थी जनरल बिपिन रावत साहब ने। शिमला जो कि Uttarakhand में है, वहां के एडवर्ड स्कूल से उनकी स्कूली जो शिक्षा थी वो ग्रहण की थी। इसके बाद बिपिन रावत का जो शौर्य भरा इतिहास है वो हम आपको बता रहे हैं, जो सफर है वो बता रहे हैं। नेशनल डिफेंस एकेडमी से स्नातक किया था जनरल बिपिन रावत साहब ने। इसके बाद सोलह दिसंबर उन्नीस सौ अठहत्तर को सेना में नियुक्त हुए थे। कौन जानता था कि उन्नीस सौ अठहत्तर में जब सेना में नियुक्त हुए तो ऐसी एक कहानी लिख जाएंगे, ऐसी एक पटकथा लिख जाएंगे जो भारतीय सेना में हमेशा के लिए अंकित हो जाएगी। पहली नियुक्ति ग्यारह गोरखा राइफल्स में हुई थी, तो गोरखा राइफल्स में पहली नियुक्ति हुई थी। इसके बाद I M A में स्वार्ड ऑफ ऑनर से इनको नवाजा गया था, इनको सम्मानित किया गया था। तो ये शौर्य गाथा जो आज मैं आपको पढ़कर बता रहा हूं ये काफी छोटी रहेगी, शब्दों में नहीं बताई जा सकती। पूर्वी भारत से लेकर कश्मीर तक तैनाती रही और अपनी शौर्य की जो कहानी है पूर्वी भारत से लेकर कश्मीर तक लिखते रहे जनरल बिपिन रावत। एक सितंबर दो हज़ार सोलह को सेना के उप प्रमुख बने। तो दो हज़ार सोलह के बाद से ही जो सैन्य की जो कमान थी उसको अपने हाथों में ले लिया था और देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस बने। तो देश के पहले सी डी एस जिनका आज निधन हुआ। इकतीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस से सी डी एस के पद पर थे और आज ये सुनहरी कहानी, ये शौर्य गाथा आज समाप्त हुई। सी डी एस साहब की शौर्य गाथा हम आपको सुना रहे थे। इस इतिहास का, इस कहानी का आज अंत हुआ है, निधन हो गया है हमारे सी डी एस का। लेकिन इसके बावजूद ये कहना चाहेंगे कि शूरवीर जो होते हैं उनकी कहानी यूं ही खत्म नहीं होती, बल्कि उनको इतिहास में याद रखा जाता है। शौर्य की किताबें होती हैं, शौर्य गाथाओं में उनको पढ़ा जाता है। ऐसे में हमारे साथ मेहमान जुड़ेंगे और इसके साथ ही साथ हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर तिलक जी भी जुड़ेंगे हमारे साथ और मेहमान भी जुड़ेंगे। तो मेहमान जो जुड़ेंगे उनके भी आपका तारुफ कराऊंगा, लेकिन उससे पहले हमारे साथ एग्जीक्यूटिव एडिटर तिलक जी जुड़े हुए हैं। तिलक जी, आज एक असाधारण योद्धा, हमारी भारतीय सेना का चीफ कमांडर, हमारी भारतीय सेना का नेतृत्व करने वाला एक बड़ा चेहरा, एक बड़ा नाम, जिनकी जितनी बातें हम यहां पर करें वो कम होंगी। पूरा देश आज दुख में है। तिलक जी।
बिल्कुल कावेंद्र, आपने बिल्कुल सही कहा। आज कुछ वक्त ऐसे होते हैं जब हम लोगों के लिए भी शब्द खत्म हो जाते हैं और आज वही दिन है। ये देश के लिए बहुत बड़ा दुख का दिन है जब देश ने आज उस वीर योद्धा को खो दिया जो इतिहास का हिस्सा नहीं है, वो इतिहास की गाथा खुद लिख गए। बहुत कम लोग होते हैं जो वो इतिहास बनते नहीं है, इतिहास बनाते हैं।
बिल्कुल
बिपिन रावत उनमें से एक है जिन्होंने देश को बहुत कुछ दिया। वो वीर गाथा जो उनके नाम लिखी गई है वो शायद शब्दों में हम उसका बखान नहीं कर सकते, उनको बता नहीं सकते। आज देश ने वाकई बहुत कुछ खोया है, सेना के नजरिए से नहीं बल्कि उस योद्धा के नजरिए से भी जिन्होंने बताया कि आखिरकार सेवा, देश सेवा होती क्या है।
एक कर्म भूमि और खासतौर पर जिस जन्मभूमि का हम जिक्र कर रहे थे, क्योंकि जिस जन्मभूमि से वो निकले वहां पर कर्म योद्धा और खासतौर पर देश के लिए समर्पण वो सब जानते हैं। मैं बात Uttarakhand की कर रहा हूं और Uttarakhand के नजरिए से नहीं बल्कि देश के नजरिए से अगर हम इस योद्धा का जिक्र करें तो इन्होंने पूर्व से लेकर कश्मीर तक देश की सेवा की और ऐसी स्थिति में देश को और खासतौर पर सेना को नेतृत्व दिया जिस वक्त और खासतौर पर तीन तीन सीनियर उनके सामने थे और तीन सीनियर की भूमिका को दरकिनार करते हुए उन्हें इसलिए मौका मिला क्योंकि वो उसके काबिल थे, वो डिजर्व करते थे और उन्होंने साबित भी किया सेना को किस तरह से इकट्ठा करके इस लड़ाई को लड़ा जा सकता है, दुश्मनों के खिलाफ खड़ा किया जा सकता है। और पूरे जब देश की नजर खास तौर पर थी जिस सर्जिकल स्ट्राइक का हम जिक्र करते हैं उरी का, उसके एक महान योद्धा और कई ऐसी गाथाएं उनके नाम रही हैं कावेंद्र, इसलिए इसे शब्दों में समेटना बहुत मुश्किल हो जाता है जब देश एक ऐसे योद्धा को खोता है, जब हम पूरी उम्मीद लगाए बैठे थे कि वो सेना को उस मुकाम तक ले जाएंगे, लेकर भी गए।
हम्म
जब देश को उनकी जरूरत थी और देश को हमेशा उनकी जरूरत रहेगी कावेंद्र, इसलिए यहां पर शब्द जो है वो आज खत्म हो जाते हैं। इस योद्धा की गाथा कहां से शुरू करे, कहां खत्म करे, वाकई आज देश के लिए बहुत गमगीन दिन है कावेंद्र।
यकी, यकीनन तिलक जी, आज हम कितने भी शब्दों में इसको पिरोने की कोशिश करें लेकिन ये हमारे लिए भी मुमकिन नहीं होगा। लेकिन तिलक जी, हालांकि मैं समझता हूं, जानता हूं, भली भांति वाकिफ भी हूं कि अभी सवाल जवाब का वक्त नहीं, लेकिन चर्चा है तो होनी भी चाहिए। तिलक जी, जिस हेलीकॉप्टर में जनरल बिपिन रावत साहब सवार थे और उनके साथ तेरह अन्य लोग भी थे, उस हेलीकॉप्टर का इस तरीके से क्रैश होना, V V I P helicopter M I one seven V five, लेकिन ऐसे में तिलक जी ये क्रैश कैसे हो गया? क्योंकि सुरक्षा के जितने भी नियामक होते हैं उनको मेरे हिसाब से स्टैंडर्ड्स को पूरी अच्छी तरीके से नापा तौला जाता है, उसके बावजूद जो हेलीकॉप्टर है वो क्रैश होता है। ऐसे में ये सवाल जरूर उठता है कि ज, समुद्री जलवायु के साथ साथ रेगिस्तानी इलाकों में भी उड़ान भर सकता था वो हेलीकॉप्टर, नेविगेशन, सूचना डिस्प्ले और क्वीइंग सिस्टम भी उसमें था, दो उसमें सिलेंडर्स की बात की जा रही है, ट्विन टैंक्स की बात की जा रही है। जब इतना सब कुछ था, सिक्योरिटी के इतने सारे मेजर्स थे, इसके बावजूद क्रैश होता है और ये आए दिन हम देख रहे हैं। तो ऐसे में सवाल भी लोग कर रहे हैं, देश के लोग ये भी सवाल कर रहे हैं।
बिल्कुल कावेंद्र, सवाल उठना वाजिब भी है क्योंकि हमने देश के ऐसे हस्ती को, शख्सियत को खोया है जो देश के लिए बहुत जरूरी थे। और ना सिर्फ बिपिन रावत बल्कि वो जो उनके साथ जो टीम उस वक्त मौजूद थी, वो सारे एक्सपर्ट्स जो, जो जिस हेलीकॉप्टर का आप जिक्र कर रहे हैं वो सर्जिकल स्ट्राइक में इस्तेमाल होता है, और ऐसे में उसका क्रैश होना अपने आप में एक सवाल खड़े करता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
और बिपिन रावत के साथ वो तमाम योद्धा मौजूद थे जो कि एक सी डी एस के साथ वो एक्सपर्ट्स होते हैं जिनको मालूम होता है कि ऐसी सिचुएशन में किस तरह से हमें हैंडल करना है, और खास तौर पर उनको उससे लिए ट्रेंड किया जाता है।
बिल्कुल।
वो टीम के हिस्से थे सभी, और वो उस सिचुएशन में आकर फंस जाते हैं, और वो हेलीकॉप्टर जो सबसे सुरक्षित माना जाता है और उसमें देश के सबसे बड़े सेना के अधिकारी मौजूद हैं और वो क्रैश हो जाता है। तो वाकई तमाम सवाल हैं, आखिरकार वो कौन सी सिचुएशन थी और वो टीम के वो हिस्से जो कि खुद एक्सपर्ट है, जो जानते थे कि इस सिचुएशन से कैसे निपटना है, वो कौन सी ऐसी परिस्थिति थी जो जिसमें वो खुद ट्रैप हो गए, और ऐसी कौन सी मजबूरी थी जिस मजबूरी में हेलीकॉप्टर जो है लैंडिंग की बजाय वो क्रैश कर जाता है। वो तमाम सवाल ऐसे हैं जो जिनके जवाब अभी जो है जानना पूरा देश चाहेगा और सबकी निगाहें खासतौर पर, क्योंकि हम उसके एक्सपर्ट्स नहीं है, हम नहीं जानते कि कैसी सिचुएशन हुई होगी।
हम्म
और वाकई जिस आ, हम तो उस तस्वीरों को देखकर वाकई भयभीत हो गए, और वो तस्वीरें दर्शकों को दिखा भी नहीं सकते कि आखिरकार जिस तरह से वहां पर आग का गुबार दिखा देखा गया, धुएं का गुबार देखा गया, तो आग की लपटें और धुएं का गुबार वाकई में सवाल खड़े कर रहा था कि आखिरकार वो कौन सी ऐसी परिस्थिति आ गई जहां पर सी डी एस को हमने खो दिया और ऐसी शख्सियत को खोया जिनके साथ साथ वो ग्यारह योद्धा जो कि उनकी टीम के हिस्सा थे और जो एक्सपर्ट थे अपनी जिस तरह से सैन्य क्षमता का हम जिक्र करें और उसमें वो पूरी तरह से पूर्ण थे। अब ऐसी स्थिति में देश के सामने वो सवाल खड़ा हो रखा है कि आखिरकार क्यों वो स्थिति पैदा हुई, किस वजह से पैदा हुई, कहां गलती हुई, कहां चूक हुई, और खास तौर पर जो सर्जिकल स्ट्राइक में हेलीकॉप्टर इस्तेमाल हुआ वो हेलीकॉप्टर क्रैश हो जाता है। तो वाकई कई सवाल हैं जिसके जवाब इस वक्त देश जानना चाह रहा है। कावेंद्र।
बिल्कुल जानना चाह रहा है देश। और तिलक जी ये जल्दी ही मिलेंगे क्योंकि जांच जो है वो बिठा दी गई है। लेकिन ऐसे में हमारे साथ डिफेंस एक्सपर्ट भी जुड़ गए हैं, के जी भेल साहब हमारे साथ हैं और साथ ही साथ शिवदान सिंह जी भी हमारे साथ हैं, डिफेंस एक्सपर्ट हैं आप। बहुत बहुत स्वागत है आपका। जी बिल्कुल, के जी भेल साहब, सबसे पहले मैं आपके पास आना चाहूंगा।
जी।
के जी भेल साहब, आज देश ने एक असाधारण योद्धा को खोया है, आज देश ने हमारी भारतीय सेना के सुप्रीम कमांडर को खोया है, आज पूरा देश दुख में है, क्या कहेंगे सर?
जी। हेलो।
जी के जी भेल साहब, आप मेरी आवाज को सुन सकते हैं?
नहीं, आपकी आवाज़ नहीं आ रही।
ठीक है ठीक है, के जी भेल साहब के पास शायद मेरी आवाज नहीं आ रही है, शिवदान सिंह जी के पास चलेंगे।
हेलो।
शिवदान सिंह जी,
हाँ, नहीं।
आप मुझको सुन सकते हैं?
चलिए ठीक है, शायद ऑडियो की कुछ समस्या है, टेक्निकल टीम से कहा जाएगा कि ऑडियो की समस्या का जल्द ही निस्तारण किया जाए। वापस आते हैं तिलक जी के पास। तिलक जी, एक सवाल और है कि आज जनरल बिपिन रावत जी के निधन के बाद लोग ये भी पूछ रहे हैं कि उनका जो बचा हुआ कार्यकाल था उसमें एक एक्शन प्लान बनाया गया होगा, उसमें एक ब्लूप्रिंट सेट किया गया होगा, उसमें आगे भारतीय सेना में क्या तकनीकी बदलाव करने हैं ये भी कहीं ना कहीं उन्होंने सोचा होगा, प्लान किया होगा। आगे चल के भारतीय सेना जो है किस तरीके से काम करने वाली है ये भी सोचा गया होगा। हमारे जो रिश्ते हैं चाइना के साथ, हमारे जो रिश्ते हैं पाकिस्तान के साथ, इनको लेकर भारतीय सेना के आगे की क्या स्ट्रेटजी रहेगी, इसको लेकर भी काफी एक्शन प्लान्स जो है वो बनाए गए होंगे जनरल बिपिन रावत साहब के द्वारा। तो कहीं ना कहीं ये उन प्लान्स, उन एक्शन प्लान्स, उन स्ट्रैटेजी, उनका भी आज निधन हुआ है, उनका भी आज अंत हुआ है।
आ, बिल्कुल कावेंद्र, बिल्कुल आपने सही कहा। ये दरअसल अगर बात हम बिपिन रावत की करते हैं तो वो उनका एक विजन था कि किस तरह से तीनों सेनाओं को एक साथ इकट्ठे करके जो है दुश्मनों के दांत खट्टे करने हैं। आप देखेंगे जब से उन्होंने एक कमान संभाली है और जब से उन्होंने सेना के मुखिया होने के नाते अपनी भूमिका का निर्वहन किया, आपने देखा होगा कि चीन के साथ कई बार हमारे टकराव हुए, लेकिन ऐसा कोई भी मौका नहीं आया जहां पर भारतीय सेना ने अपना सर झुकाया हो।
हम्म
यहां पर विन विन वाली सिचुएशन आई जहां पर भारतीय सेना ने बताया कि आखिरकार बिपिन रावत की मौजूदगी में वो क्या कर सकती है। भारतीय सेना एक विजन के साथ आगे बढ़ रही थी और साफ तौर पर ये नेतृत्व से होता है कि आपने एक्शन का रिएक्शन कैसे करना है।
बिल्कुल
सामने से अगर कोई वार कर रहा है तो उसका वार का जवाब कैसे देना है, बिपिन रावत ने वो भी सेना को सिखाया। और एक खास तौर पर जिस तरह से मैंने कहा कि पूर्व से लेकर कश्मीर तक उनको आ, सब कुछ भौगोलिक परिस्थितियों के बारे में मालूम था और यह भी मालूम था कि आखिरकार कैसे दुश्मन रिएक्ट करेगा और हमें कैसे रिएक्ट करना है और एक्शन का रिएक्शन कैसा होगा, उसके आ, उसके बारे में भी बिपिन रावत बखूबी जानते थे, इसलिए उनको इतनी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी गई थी। और खास तौर पर जिसका जिक्र आपने किया कि एक रोड मैप तैयार था और वो रोड मैप क्योंकि उसकी भरपाई कर पाना, जो बिपिन रावत के नजरिए से अगर हम देखें और देश के नजरिए से देखें, उसकी भरपाई कर पाना नामुमकिन है। कावेंद्र, ये बात बिल्कुल सही है। और देश के नजरिए से अगर हम देखें तो बहुत कुछ क्यों खोया हमने, वो इसलिए खोया क्योंकि जिस युद्ध के नजरिए से हम देखते हैं जहां पर हमारे बॉर्डर्स हैं, पाकिस्तान का अगर हम जिक्र करते हैं जो हमारे पड़ोसी हैं, वो दुश्मन पड़ोसी खासतौर पर पाकिस्तान का जिक्र करें वो बिपिन रावत के नाम से कांपते थे। अगर हम जिक्र करें चीन का तो चीन भी जानती थी कूटनीतिक नजरिए से बिपिन रावत को हराना नामुमकिन है। और खास तौर पर जिस तरह से सेना रिएक्ट कर रही थी उन बॉर्डर्स एरिया पर, ये रणनीति का हिस्सा था बिपिन रावत की कि आपको चीन के साथ कैसे डील करना है,
हेलो
बिल्कुल।
और उस तरह से उन्होंने उस सेना को तैयार किया था और उस विजन के साथ सेना को तैयार किया था कि आखिरकार दुश्मनों से हमें लड़ाई लड़नी है, लेकिन लड़ाई सिर्फ और सिर्फ बॉर्डर के नजरिए से नहीं लड़नी, कूटनीतिक नजरिए से भी लड़नी है।
बिल्कुल।
वो यहां से जो एक संदेश देते थे उस संदेश के भी कई मायने होते थे। चीन कई बार उनके संदेशों को समझ जाता था कि आखिरकार बिपिन रावत कहना क्या चाह रहे हैं। वो अपनी बात को जिस अंदाज से कहते थे वो सेना के तीनों मुखिया भी समझते थे। और सीधे तौर पर अगर हम बात करें जिस तरह से उनका अंदाज था सेना को डील करने का, सरकार के साथ बातचीत करने का और देश के नजरिए से देश भावना का
हेलो।
जी बिल्कुल तिलक जी, जी बिल्कुल,
नजरिया, वो अपने आप में एक महान योद्धा थे और इसलिए देश ने बहुत कुछ खोया है। और उस विजन का जिक्र आप कर रहे हैं तो खासतौर पर पड़ोसी देश अगर पाकिस्तान और चीन का जिक्र करें तो वहां जिस तरह से वो डील कर रहे थे वो एक अपने आप में बहुत बड़ी क्षति देश के नजरिए से है।
बिल्कुल जी ठीक है,
और खास तौर पर ऐसी परिस्थितियों में जब चीन हमसे जो है वो अलग है और खास तौर पर पाकिस्तान जो हमसे इस तरह से जो है लोहा लेता आया है, और खास तौर पर जिसका जिक्र हम कर रहे हैं जो देश के पहले सी डी एस के रूप में जब उनको भूमिका दी गई थी तब भी कावेंद्र ये बात बिल्कुल साफ थी कि चीन और पाकिस्तान को एक संदेश गया है, लेकिन अब यहां से जो है एक नया ऐसा चेहरा तलाश पाना देश के लिए वाकई मुश्किल जरूर है, नामुमकिन नहीं कहेंगे लेकिन मुश्किल जरूर है, क्योंकि एक शौर्य हमने खोया है, एक योद्धा हमने खोया है।
ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल हम्म ठीक है, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल वही ठीक है, ठीक है। तो भारतीय सेना के जरिए तिलक जी, भारतीय सेना के जरिए यहां पर भारतीय सेना के जरिए एक नए भारत का निर्माण किया गया है और इसका श्रेय, इसका क्रेडिट पूर्णतः बिपिन रावत साहब को भी जाता है। ऐसे में हमारे साथ मेहमान एक बार फिर से जुड़ चुके हैं, के जी बहल साहब हैं, डिफेंस एक्सपर्ट हैं, शिवदान सिंह साहब हैं, आप भी डिफेंस एक्सपर्ट हैं।
जी जी हाँ जी जी
आपका बहुत बहुत स्वागत है News World India पर।
धन्यवाद।
तो के जी बहल साहब, आप मुझको सुन पा रहे हैं?
जी हाँ, सुन रहा हूँ मैं।
के जी बहल साहब,
आवाज आ रही है आपकी?
बिल्कुल, के जी बहल साहब, बिपिन रावत साहब एक सितंबर दो हज़ार सोलह को आर्मी के वाइस चीफ बने, इकतीस दिसंबर दो हज़ार सोलह को छब्बीसवें चीफ बने, तीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को सी डी एस के रूप में नियुक्त हुए। बिपिन रावत साहब एक जनवरी दो हज़ार बीस को सी डी एस का उन्होंने पदभार ग्रहण किया और आज आठ दिसंबर को उनका निधन होता है।
जी
ऐसे में देश के प्रधानमंत्री, देश के राष्ट्रपति सभी का कहना है कि हमने एक असाधारण योद्धा को खो दिया और आज हमारे देश को जो क्षति पहुंची है, जो हानि हुई है, उसकी किसी भी तरह से भरपाई नहीं की जा सकती।
जी
क्या कहेंगे सर?
आज देश ने एक बहुत बड़ा योद्धा खो दिया है, वो भी ऐसा जो कि मुस्कुराते हुए नैतिक बातें कहता था, हमेशा मुस्कुराते रहते थे, लेकिन ऐसी बातें कहते थे जिससे कि दुश्मन का दिल दहल जाता था।
हम्म
ऐसा नहीं था कि बड़े पक्के थे। और फौज में जैसे देखिए जनरल बने, सी डी एस बने, सब बने, लेकिन क्या था, सबको साथ लेकर चलते थे। ऐसा नहीं बात हम इसको कर दिया, ऐसे कर दिया। और दुश्मन को हमेशा जो जो स्टेटमेंट देते रहते थे, कभी आज, कभी किसी दिन, कभी किसी दिन बताते रहते थे कि देखिए हम आपके दांत खट्टे कर देंगे, आपको कुछ नहीं करने देंगे। तो ये चीजें जो थी, आप देखिए इनके जमाने में कितनी चीजें आई, कितने कितने हथियार जो पहले कभी नहीं आते थे वो सब एकदम एक्वायर किए गए। क्यों किए गए? क्योंकि ये सीरियस थे। इनको पास में सारी तीनों चीज मिलकर के इनके पास आते थे। इसमें कोई वो नहीं होता था कि इसके नहीं, इसकी आवाज, इसकी हमने ओपिनियन लेनी है, उसकी ओपिनियन लेनी है, ये सब मिलकर सारा कार्य होता था। तो ये ऐसा उन्होंने ऐसा कार्य करके दिखाया जिसमें कि हमारा देश का बड़ा नाम हुआ, बड़ा। आज जब हमको देखते हैं, हम देखते हैं बहुत जितनी जो क्षति।
ठीक है, चलिए ऑडियो का शायद कुछ समस्या है या फिर फ़ोन शायद कट गया है, दोबारा से एक बार फ़ोन को पैच करने की कोशिश करिएगा। ऐसे में शिवदान सिंह जी भी हमारे साथ हैं। शिवदान सिंह जी, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? शिवदान सिंह जी, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? थोड़ा सा अगर ऑडियो अप हो सके तो कोशिश करिएगा। ठीक है, शिवदान सिंह जी आप हमारे साथ जुड़ चुके हैं। शिवदान सिंह जी, चलिए शायद ऑडियो में कोई समस्या आ रही है। ऐसे में वापस अपने एग्जीक्यूटिव एडिटर तिलक जी के पास चलते हैं। तिलक जी, कल यानी नौ दिसंबर को सी डी एस बिपिन रावत साहब और उनकी धर्मपत्नी दोनों के शवों को दिल्ली लाया जाएगा, जिसको लेकर प्रधानमंत्री के द्वारा भी मीटिंग की जा रही है, जिसको लेकर जो बड़े अधिकारी हैं सेना के उनके बीच भी मीटिंग चल रही है, रक्षा मंत्री भी मीटिंग कर रहे हैं, गृह मंत्री के साथ भी मीटिंग चल रही है। अब काफी आशंकाएं हैं, लोगों के बीच भी काफी भ्रामक जानकारियां हैं, आशंकाएं हैं, काफी कुछ चल रहा है। तो इस चीज पर जो धुंध चढ़ी हुई है उसको थोड़ा हटाने की कोशिश कीजिएगा कि नेतृत्व जो कर रहे थे भारतीय सेना का, उनका आज निधन हुआ है। तो ऐसे में अब सी डी एस की जो जिम्मेदारियां हैं, जो सी डी एस का जो कार्य होता है उसका निर्वहन उसको अब कौन करेगा, उनके लिए कार्यकारी अभी कौन रूप से नियुक्त किया जाएगा जो इन चीजों को संभालेगा, क्योंकि यकीनन बड़ी जिम्मेदारी है तो काफी काम भी होंगे, तो इनको अभी निर्वहन इनका कौन करेगा?
बिल्कुल कावेंद्र, वो तमाम सवाल हैं जिस सवाल का जवाब तो खैर मिल जाएगा, लेकिन उस सवाल का जवाब तलाशना इस वक्त देश के लिए सबसे ज्यादा जरूरी हो गया है कि जो शख्स दुश्मन में दुश्मन के घर में जाकर घुसकर मारना सिखाता है, वो शख्स किस तरह से उसका हेलीकॉप्टर क्रैश हो जाता है, और वो हेलीकॉप्टर जो कि खुद सर्जिकल स्ट्राइक में इस्तेमाल किया जाता है। मैं उन तमाम सवालों का जिक्र कर रहा हूं जो सवाल इस वक्त मुंह बाहे खड़े हैं और देश इसका जवाब जानना चाहता है।
हम्म हम्म हम्म
और खास तौर पर देश के भीतर एक जिस तरह की जो स्थिति है, जो जो पूरा के पूरे सिर्फ और सिर्फ ये देश के नजरिए से नहीं बल्कि दुनिया में इस वक्त ये चर्चा हो रही है कि एक हेलीकॉप्टर कैसे ये क्रैश हो गया, जहां पर सी डी एस खुद हेलीकॉप्टर में मौजूद थे।
हम्म बिल्कुल। हम्म
खुद जो सेना के बड़े बड़े अधिकारी हैं वो इस बात को लेकर हैरान है कि आखिरकार वो हेलीकॉप्टर कैसे क्रैश हो सकता है जो सर्जिकल स्ट्राइक में इस्तेमाल किया गया है।
बिल्कुल।
यहां पर आखिरकार कैसे आ, क्योंकि अगर इस तरह से हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ तो वार्निंग आई होगी, और ये सीधे तौर पर उस वार्निंग को नजरअंदाज क्यों किया गया? क्या वाकई इसके पीछे कोई साजिश थी या फिर एक वाकई एक बड़ा हादसा हुआ है जिसका शिकार आ, सिर्फ और सिर्फ रावत नहीं बल्कि उस सेना के ग्यारह काबिल अधिकारी हैं जो उस वक्त वहां पे मौजूद थे।
हम्म हम्म
मेरा कहना यह है कि आखिरकार यह देश के लिए जितनी बड़ी क्षति है वो सवाल भी खड़ा करती है कि आखिरकार देश ने जिस नजरिए से रावत साहब को खोया है, जिस सी डी एस को खोया है, देश के जो है वो सबसे पहले सी डी एस हैं, उनको इस जिस तरह से खोया है उससे सेना के मनोबल पर कोई असर ना पड़े, इस बात का ध्यान भी हमें रखना पड़ेगा।
बिल्कुल।
लेकिन जिस तरह से अगर क्योंकि रावत साहब का जिक्र करें, ये एक बेहद क्योंकि कई तरह की खबरें सामने आ रही हैं, जो हमारे पास इनपुट आ रहा है रक्षा मंत्रालय की तरफ से और बाकायदा एक जांच बैठाने की बैठाने की बात हो रही है, और दूसरी तरफ जो है देश ने जिस तरह से उनको खोया है उसको लेकर एक बड़ी खबर जो साफ तौर पर आ रही है हमारे पास।
हम्म
मैं आपको बता दूं कि जो इनपुट हमारे पास आ रहा है, खास तौर पर अमेरिका हो, इजराइल हो, तमाम देशों ने जिसका मैं जिक्र कर रहा था, क्योंकि अभी वो खबर क्वालिफाई नहीं हुई है, मैं आपको वो खबर अभी नहीं बता सकता, लेकिन जहां पर जो खबरें आ रही हैं कि देश के तमाम जो दुनिया के तमाम जो देश हैं उन्होंने खास तौर पर जो है इसका औपचारिक तौर पर जो ट्वीट करके जो है दुख जताया है।
हम्म
तो यानी आप सोच सकते हैं कि कितने बड़े दुख के दौर से इस वक्त देश गुजर रहा है।
हम्म
और जिसका मैं जिक्र साफ तौर पर कर रहा हूं कि जो उड़ान का वक्त था वो ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट का वक्त था, उसके बाद हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ वो बारह बजकर बाईस मिनट पर क्रैश हुआ।
बिल्कुल। हम्म हम्म
उसका समय आप देखिएगा तो समय के भीतर एक सवाल खड़ा होता है कि आखिरकार क्या इसके भीतर कोई वार्निंग नहीं आई थी, और वो हेलीकॉप्टर जब लैंडिंग करने वाला था उस वक्त पर ही इस तरह का हादसा होना अपने आप में सवाल खड़ा करता है।
हम्म
और ऐसे तमाम सवाल हैं, क्योंकि हम इसके एक्सपर्ट्स नहीं हैं, हम नहीं जानते कि आखिरकार उस वक्त क्या सिचुएशन हुई होगी, लेकिन जो सिचुएशन हुई है और वो देश सवाल कर रहा है कि आखिरकार ये सिचुएशन क्यों आखिरकार क्रिएट हुई, किस वजह से, किन परिस्थितियों में जाकर जो है वो जनरल रावत जो है वो फंसे।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म बिल्कुल, हर चीज की जांच होनी चाहिए।
कावेंद्र।
लापरवाही कहीं हुई है तो उस पर भी सटीक जांच की जरूरत है। मेहमान हमारे साथ एक बार फिर जुड़ गए हैं, लेकिन उससे पहले अपने दर्शकों के लिए एक छोटी सी जानकारी के साथ, जून चार जून दो हज़ार पंद्रह को N S C N K के जो आतंकवादी थे उन्होंने हमारे अठारह जवानों के ऊपर हमला किया और हमारे अठारह जवान उसमें शहीद हो गए। जिसके पांच दिन बाद पांच दिन बाद एक ऑपरेशन चलाया गया और म्यांमार बॉर्डर के आसपास इस ऑपरेशन को जब चलाया गया तो इसमें एक सौ दो आतंकवादियों को मौत के घाट उतार दिया गया। और इस ऑपरेशन को चलाने वाले, इस ऑपरेशन का नेतृत्व करने वाले कोई और नहीं बल्कि जनरल बिपिन रावत साहब थे। तो ये था उनका इतिहास, ये था उनका गौरव, ये था उनका शौर्य। तो ऐसे में हमारे साथ एक बार फिर डिफेंस एक्सपर्ट के जी बहल साहब और शिवदान सिंह साहब जुड़ गए हैं। टेक्निकल समस्याओं की वजह से बार बार समस्या आ रही है, उसके लिए माफी। आप दोनों एक बार फिर हमारे साथ हैं। के जी बहल साहब भी हैं, शिवदान सिंह साहब भी हैं। शिवदान सिंह साहब, आज पूरा देश दुख से गुजर रहा है। आज देश जो भारतीय सेना के सामने अगर आ जाए तो सैल्यूट करता है। यह देश जो जय जवान जय किसान का नारा देता है, आज इस देश ने एक असाधारण योद्धा, आज इस देश ने हमारी भारतीय सेना के सबसे बड़े सुप्रीम कमांडर को खो दिया है।
हेलो। हम्म।
चलिए ठीक है, शायद शिवदान सिंह साहब के पास शायद हमारी आवाज़ नहीं पहुंच पा रही है, कुछ टेक्निकल कमियां हैं, कुछ परेशानियां हैं जो जारी हैं अभी भी। के जी बहल साहब के पास चलते हैं। के जी बहल साहब, आप मुझको सुन पा रहे हैं?
जी हाँ, मैं सुन पा रहा हूँ।
जी बिल्कुल। के जी बहल साहब, तो वही सवाल है मेरा, आज पूरा देश दुख से गुजर रहा है, हमने एक योद्धा को खो दिया है, आप क्या कह रहे हैं सर?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। देखिए, आज देश ने एक बहुत बड़ा योद्धा खो दिया है, बहुत बड़ी क्षति है देश के लिए।
हम्म हम्म हम्म
और इसमें ये जो ये जो हुआ है, एक्सीडेंट हुआ है, ये कैसे हुआ है, ये देखने वाली बात है, समझने वाली बातें हैं, क्योंकि इसमें हो सकता है किसी की साजिश हो, क्योंकि ऐसे एक्सीडेंट जबकि इतने एक्सपर्ट्स होते हैं और इतना बड़ा ऑफिसर जा रहा हो जो सीरियस, तो जरूर उसमें कुछ ना कुछ ऐसा लगता है कि किसी का कहने को तो कहते हैं कि सर वहां पर मौसम ठीक नहीं था, लेकिन नहीं, मौसम नहीं,
हम्म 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 हम्म
हेलो
नहीं केजी बहल साहब, यही हम चीज़ जानने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि आप डिफेंस एक्सपर्ट हैं।
हेलो, हाँ,
केजी बहल साहब, बिल्कुल बिल्कुल आपकी बहुत नहीं बिल्कुल बिल्कुल आपकी आवाज़ आ रही है।
अब आप मेरी आवाज आ रही है? मेरी आवाज मेरी आवाज आ रही है?
केजी बहल साहब, हम यही जानने हाँ नहीं केजी बहल साहब, हम यही जानने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि आप डिफेंस एक्सपर्ट भी हैं, थोड़ा सा हमारे दर्शकों को समझाइएगा।
हाँ तो बस बस हाँ जी
लोग दरअसल ये पूछ रहे हैं, दर्शक दरअसल लगातार ये सवाल कर रहे हैं, हमारे पास मैसेजेस कर रहे हैं, मेल्स के थ्रू पूछ रहे हैं कि V V I P C D S general Bipin Rawat साहब एक हेलीकॉप्टर में सफर कर रहे हैं, एक हेलीकॉप्टर से एक स्थान से दूसरे अपने गंतव्य तक जा रहे हैं, तो सुरक्षा के कुछ तो नियम होंगे, नियामक कुछ तो होंगे, कुछ तो सिक्योरिटी के स्टैंडर्ड्स होंगे।
जी हाँ जी हाँ जी हाँ हाँ जी जी हाँ जी
तो अचानक से आग लग जाना, अचानक से हेलीकॉप्टर का क्रैश कर जाना, पहले से कुछ वार्निंग नहीं होती, कुछ सूचना नहीं होती, मतलब कुछ तो होगा क्योंकि सी डी एस उसमें सफर कर रहे हैं।
हाँ नहीं, देखिए अब ऐसा मौका है जिसमें कि जहाँ पर ये सूचना अभी अभी इंक्वायरीज होंगी, सब कुछ पता लगेगा।
हम्म
लेकिन ऐसे में होता है, जितने भी इस तरह के एक्सीडेंट हुए हैं सब में होता है, किसी ना किसी ने जोश दिखाया होता है, कोई बात नहीं, अगर वेदर ठीक नहीं है, मौसम ठीक नहीं है, कोई हम निकल जाएंगे या हम ऐसा कर लेंगे, तो कुछ ऐसी असाधारण बातें होती हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो इसमें भी ऐसी असाधारण बात कोई हुई है जिसमें कि ऐसा एक्सीडेंट हुआ है, तो इसमें इंक्वायरी होगी, पता लगेगा।
हम्म हम्म
लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए।
हम्म
जब भी कोई ऐसा होता जाता है, इतना बड़ा अफसर हो और वो जाए और ऐसा एक्सीडेंट हो जाए, तो बहुत ही दुख की बात है देश के लिए। इतना बड़ा योद्धा, हमने एक क्षति, इतनी बहुत बड़ी क्षति है हमारे देश के लिए। और जैसा कि उनका स्वभाव था, हमेशा मुस्कुराते रहते थे, लेकिन सख्त भी बहुत थे।
हम्म हम्म हम्म
अब जो उतने दुश्मन हमारे देश में चाइना है या पाकिस्तान जो भी हो, जब भी स्टेटमेंट देते थे वो घबरा जाते थे, थरथरा जाते थे, ये देखिए क्या कह रहे हैं, ये कैसी बातें कर रहे हैं।
हम्म हम्म
तो वो अपनी शक्ति को बताते रहते थे कि हमारी कितनी शक्ति है और हम किस प्रकार से दुश्मन को हरा सकते हैं। तो ऐसे व्यक्ति का चले जाना एक बहुत ही दुख की बात है। हम उनकी आत्मा को शांति के लिए प्रार्थना करते हैं और उनके साथी जो थे साथ में जिनके थे उनके लिए भी प्रार्थना करते हैं। और हम वो भी कहते हैं कि देखिए जो अभी जो जो भी लड़ाई लड़ रहे हैं अपनी जिंदगी की, उनके लिए हम कामना करते हैं कि वो जल्दी शीघ्र ही ठीक हो जाए।
जी बिल्कुल, सी डी एस बिपिन रावत साहब के लिए भी कहा जाता है कि ये पीपल्स आर्मी चीफ हैं, लोगों के साथ बहुत अच्छी कनेक्शन बिल्ड करते थे। ऐसे में केजी बहल साहब, हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर तिलक जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, वो आपसे कुछ बातचीत करना चाहते हैं।
जी। हेलो।
अच्छा ठीक है।
हेलो।
भूमिका है वो किस तरह की होती है और सी डी एस किस तरह से जो है वो देश के लिए जरूरी है, और खास तौर पर क्योंकि वो तीनों सेनाओं के एक प्रमुख है, तालमेल सेनाओं के बीच में कैसा हो।
हेलो, आवाज आवाज नहीं आ रही। हाँ जी।
कावेंद्र, जरा हम ये जानना चाहेंगे सर से कि आखिरकार सी डी एस देश के लिए क्यों जरूरी थे, देश के लिए आखिरकार सी डी एस की जो भूमिका है वो क्यों जरूरी है, क्योंकि यहां से बिल्कुल सवाल साफ हो जाता है कि एक ऐसा शख्स जो कि देश के लिए कुर्बानी देने के लिए तैयार था, उस शख्स को हमने खोया है, वो देश के लिए सबसे ज्यादा जरूरी क्यों थे?
ठीक है, ठीक है,
सर आप प्लीज अगर हमें बता पाए।
ठीक है। के जी बहल साहब के पास आवाज पहुंच रही है
जी देखिए, ये जो हमारे सी डी एस साहब थे, हम लोग पहले मैं बताना चाहूंगा कि सी डी एस बनाने के लिए हम लोगों ने बहुत पहले लिखा, बहुत जोर लगाया था।
तो के हम्म जी के जी बहल। हम्म
फिर ये जब सी डी एस बने तो इन्होंने ये कहा था कि देखिए जो बातें पहले आप बताई थी हम उन सबको पूरा करेंगे।
हम्म
मैं तो ये समझता हूँ जितना सी डी एस, इनके सी डी एस बनने के बाद में हमारी स्ट्रेंथ बढ़ी, हमारे हमारे फौज की स्ट्रेंथ बढ़ी।
हम्म हम्म
हाँ, जो चीजें कभी सालों से हम नहीं ले पा रहे थे वो सब चीजें अब ले ली गई और उनको दुश्मन को हमेशा नीचे दिखाया गया।
हम्म
तो ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि है जो उन्होंने प्राप्त की, जिसको कि बहुत देश के लिए बहुत बड़ी क्षति है।
हम्म हम्म
उन्होंने जो भी किया हमेशा यही किया कि देखिए हम इतनी हमारी शक्तिशाली हैं, अब हम वो नहीं है पहले वाले, लेकिन हम अभी आपको हरा सकते हैं।
हम्म हम्म
अरे यहाँ तो, तो चीन ने भी और पाकिस्तान दोनों ने जो पहले ही मिलकर के आए थे कि हम अटैक करके कश्मीर ले लेंगे, सबको कभी ये ऐसा नहीं होने दिया।
हम्म हम्म
और हमेशा यही कहा कि देखिए हम भारत एक शक्तिशाली देश है और हम हमेशा औरों से बहुत स्ट्रांग है, हमारी ट्रेनिंग अच्छी है, हमारा सब चीजें अच्छी हैं। और जगह जगह पर जब उनकी स्टेटमेंट आती थी वो हमेशा हिलाने वाली होती थी।
बिल्कुल। और के जी बहल साहब, ये भी एक सवाल उठ रहा है कि M I one seven V five ये जो चॉपर था ये रशियन मेड था, और इसमें ये जो चॉपर था जिसका आज दुर्घटनाग्रस्त हुआ ये लेटेस्ट वर्जन था, अभी तक जो हमारी मिलिट्री यूज कर रही है उसमें लेटेस्ट वर्जन था मिलिट्री ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर में, और इसमें प्रधानमंत्री तक सफर करते हैं, तो रिस्क कितना बड़ा है, इसमें हाई लेवल इंक्वायरी की जरूरत है।
हाँ, हाँ, देखिए हाँ, देखिए मैं इसे बताऊं, मैं इसे हाँ नहीं नहीं वो तो ठीक है, इंक्वायरी तो होगी होगी, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ जितने भी इस तरह के एक्सीडेंट होते हैं, पहले भी हुए हैं, तो उसमें यही पता लगता है कि किसी न किसी का जोश होता है। कहते हैं साहब मौसम ठीक नहीं है, फिर भी निकल जाते हैं, मैं निकल जाऊंगा, ये मैं कर लूंगा।
हम्म हम्म
ये पर्सनल जो होता है उसके कारण होता है। ये इसलिए नहीं होता कि उसमें इक्विपमेंट में कोई दिक्कत है या कुछ और दिक्कत है।
हम्म
ये दिक्कत होती है अपने मन की।
हम्म
जो होते हैं सब सभी एक्सपर्ट होते हैं, तो एक्सपर्ट जो होता है कहता है नहीं मैं इसमें से निकल जाऊंगा या मैं ऐसा कर दूंगा, कुछ कारण होते हैं ये।
हम्म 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 जी बिल्कुल। तिलक जी कुछ आ, पूछना चाहते हैं आपसे। जी तिलक जी।
हेलो, हाँ, तो ये जो होते हैं इस कारण होते हैं, इस कारण नहीं होते कि ये भाई इसमें कुछ खराबी है या किस तरह की चीज है। सभी हमारे बड़े बड़े हमारे
कहा कि जिस तरह से ये साजिश है या हादसा है, इस इस सवाल का जवाब तो पूरा का पूरा देश जानना चाहेगा, लेकिन किस तरह से ऐसी परिस्थितियां आती है तब किस तरह से जो टीम है वो रिएक्ट करती है, अगर हमारे एक्सपर्ट इस बात को बता पाए कि इस सिचुएशन, क्योंकि जिस तरह के, क्योंकि सब हैरान है कि आखिरकार ऐसी कौन सी परिस्थिति आ गई जिस वजह से ये हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ, वो भी जो सबसे सुरक्षित माना जाता है।
हाँ जी।
तो हम अपने एक्सपर्ट से ये जानना चाहेंगे कि आखिरकार अगर ऐसी परिस्थिति आती है तो किस तरह से रिएक्ट किया जाता है और टीम कैसे रिएक्ट करती है?
हेलो।
जी बिल्कुल केजी
सर, मेरी अगर आवाज सुन पा रहे हैं आप तो मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि आखिरकार इस तरह से अगर संकेत मिलते हैं तो टीम किस तरह से रिएक्ट करती है, क्योंकि ये ये जो पायलट्स हैं वो ट्रेंड पायलट्स हैं और सी डी एस उनके साथ मौजूद है, तो यानी ये पूरी तरह से एक्सपर्ट है, इनको मालूम है कि ऐसी सिचुएशन आ रही है तो हमें कैसे रिएक्ट करना है।
हेलो, मैंने बत... देखिए, जो परिस्थितियां होती हैं उन,
जी बिल्कुल केजी बहल जी अपनी बात रखिए।
हाँ जी, हाँ, मैं बता रहा हूँ कि इस तरह की जितनी भी परिस्थितियां होती हैं सभी एक्सपर्ट होते हैं। हेलो।
जी बिल्कुल ठीक है। तो केजी बहल साहब का कहना है कि एक्सपर्ट तो सभी थे, लेकिन सिचुएशंस, दरअसल सिचुएशन इस तरह की हो गई कि जिसकी वजह से पूरी दुर्घटना हुई है। ठीक है, तो केजी बहल साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं और ऐसे में अब तिलक जी के पास मैं वापस जाना चाहूंगा। तिलक जी, एक और सवाल है कि सबसे पहले हमारे पास जानकारी निकल कर आती है सोर्सेज के तौर पर कि चार से पांच लोग सवार थे, दो लोगों के शव बरामद किए गए हैं। इसके बाद कहा जाता है कि चौदह लोग सवार थे, चार लोगों के शव मिले हैं। इसके बाद फिर ए एन आई के आखिर में ए एन आई जो न्यूज़ एजेंसी है उसके सोर्सेज बताते हैं कि चौदह में से तेरह लोगों के शव मिले हैं। ये जो लगातार जो चीज़ों को या तो टालने की कोशिश की गई, देश के सामने पूरी तरीके से चीज़ों को क्लैरिटी नहीं दी गई, या फिर हादसे की जो तस्वीरें हैं हम अपनी टीवी स्क्रीन पर नहीं दिखा सकते, लेकिन हमने भी देखी हैं और आपने भी देखी है तिलक जी, तो उन तस्वीरों को देखकर तो लगता है कि बड़ी बेभत्स घटना थी, बहुत ट्रेजिक इंसिडेंट था, जो पूरा एक्सीडेंट हुआ था काफी ट्रेजिक था और किसी के भी बचने के आसार तो उसी वक्त से नहीं थे।
बिल्कुल कावेंद्र, आपने बिल्कुल सही कहा कि जो स्थितियां थी, और हम इस बात को समझ सकते हैं कि देश एक अनहोनी के दौर से गुजरती हुई उन तस्वीरों को देख रहा था और खास तौर पर एक सवाल के साथ देख रहा था कि देश का सेना का सबसे बड़ा चेहरा जिसके कंधों पर सबसे बड़ी जिम्मेदारी है, और ऐसी स्थिति में वो आ, एक हेलीकॉप्टर क्रैश उसका हो जाए तो अपने आप में देश सवालों के कटघरे में खड़ा करता है उस सिस्टम को भी जिस सिस्टम के भीतर पूरा देश अपने आप को सुरक्षित महसूस करता है।
हम्म हम्म
और ऐसी स्थिति में खास तौर पर आ, सरकार के नजरिए से देखें या फिर उस व्यवस्था को चलाने वालों के नजरिए से देखें तो उनके सामने भी आ, ये अपने आप में सवाल था कि इस खबर को हम किस तरह से जो है पुष्टि की, की जाए। आपने देखा होगा कि अंत तक इस खबर की पुष्टि नहीं हो रही थी कि बिपिन रावत जो है वो इस इस दुर्घटना का शिकार हुए हैं और उनके साथ उनकी टीम के सदस्य भी जो है वो दुर्घटना का शिकार हुए हैं।
हम्म हम्म
अब मैं जो सी डी एस की भूमिका का जिक्र कर रहा हूं, जहां एक तरफ तीनों सेनाओं के वो प्रमुख थे, क्योंकि तीनों सेनाओं को एक साथ एक बेहतर तालमेल के साथ इकट्ठे रखना और युद्ध की स्थिति में रखना कि आखिरकार जब ऐसी स्थिति आए तो आपको कैसे रिएक्ट करना है, तो यानी तीनों सेनाओं के वो प्रमुख थे। दूसरी तरफ एक रणनीतिकार की भूमिका, जब युद्ध की स्थिति होती है जो सलाहकारों की भूमिका होती है उसमें सबसे पहला नंबर सी डी एस का आता है कि आप किस तरह से जो है ऐसी सिचुएशन पे रिएक्ट करते हैं और किस तरह की रणनीतिकार भूमिका होती है उनकी, वो सबसे बड़ी भूमिका सी डी एस की होती है।
बिल्कुल
युद्ध की वक्त जो है आपकी रणनीति क्या रहेगी, खासतौर पर चीन और पाकिस्तान का मैं जिक्र बार बार कर रहा हूं, जिनके साथ बार बार हमने लोहा लिया है, और ऐसी स्थिति में विपिन रावत का होना बहुत महत्वपूर्ण होता था कि युद्ध के वक्त आपकी रणनीति क्या रहेगी और किस तरह से आपने रिएक्ट करना है, वो सरकार को भी बताते थे और सेनाओं को भी बताते थे।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म
अब ऐसी स्थिति में तेरह शव का मिलना और हेलीकॉप्टर का क्रैश हो जाना, और वो भी देश के सबसे बड़े सेना अधिकारी का, और वो आ, कुछ ही आ, दिनों के बाद उनका बाकायदा देहरादून का दौरा था पर पल मिनट के लिए, और माना जाता है कि वो देर रात तक अपने कार्यालय में काम करते थे, रात को नौ नौ दस दस बजे तक अपने ऑफिस में रहते थे।
बिल्कुल
यानी कि उनके अंदर वो क्षमता क्षमता पर सवाल तो खड़ा हो ही नहीं सकता। लेकिन मैं बात उस वक्त की कर रहा हूं, उस दौर की कर रहा हूं और उस दुर्घटना की कर रहा हूं जो बार बार अपने आप में सवाल खड़ा करती है कि यह हादसा है या फिर एक साजिश है, और अगर हादसा है तो ये किसकी गलती, किसकी चूक है, क्योंकि ये एक व्यक्तित्व नहीं खोया और इसके साथ साथ हमने बहुत कुछ खोया है। यहां पर विश्वास भी खोया है, उस विश्वास को खोया है जहां पर हम ये मानते हैं कि हम अपने देश के सबसे बड़े सैन्य अधिकारी को खो सकते हैं, तो फिर देश कैसे सुरक्षित है। और आखिरकार इसी हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल सर्जिकल स्ट्राइक में होता है और वहां पर उनकी मौत हो जाती है, तो क्या ये सवाल खड़ा नहीं होता कावेंद्र?
जी बिल्कुल। कुछ लोग सोच रहे होंगे, कुछ दर्शकों का यह भी मानना हो सकता है कि ये जल्दबाजी तो नहीं है कि हम ये सवाल खड़ा करें कि ये साजिश है या सच में हादसा है, लेकिन ये बिल्कुल वाजिब सवाल है। क्यों? क्योंकि तिलक जी, जिस हेलीकॉप्टर में अभी जानकारी मिल रही है कि इसी हेलीकॉप्टर में प्रधानमंत्री भी सफर करते हैं कभी कभी, इसी हेलीकॉप्टर में देश के बड़े लोग, बड़े अधिकारी भी सफर करते हैं और सेना के बड़े कमांडर्स, ब्रिगेडियर्स तो अमूमन इस हेलीकॉप्टर पर सफर करते हैं और युद्ध में भी इनका इस्तेमाल किया जाता है। तो इस हेलीकॉप्टर के क्या सुरक्षा के कुछ नियामक नहीं होंगे, कुछ स्टैंडर्ड्स नहीं होंगे? तो ऐसे में हवा के बीच इतनी बड़ी दुर्घटना होती है। आपने बिल्कुल सही कहा तिलक जी कि कोई वार्निंग सिग्नल नहीं है, कुछ वार्निंग का कोई सिग्नल नहीं है, या फिर किस तरीके से जब यह हेलीकॉप्टर उड़ा था तो उससे पहले क्या जांचा परखा नहीं गया था? ऐसा ना हो ये मुमकिन नहीं। तो ऐसे में बिल्कुल सवाल खड़े होते हैं और वाजिब सवाल है कि क्या ये सच में दुर्घटना है या फिर इसमें साजिश तो नहीं कहीं नजर आती है?
बिल्कुल कावेंद्र, ये वो सवाल है जो देश जवाब इसका जानना चाहता है। मैं एक उदाहरण के तौर पर आपसे और देश के सामने उस बात को रखना चाहूंगा।
हम्म जी
जब हम अपनी नॉर्मल लाइफ में भी हम अपनी गाड़ी चलाते हैं तो गाड़ी चलाते वक्त इंडिकेटर्स हमें मिल जाते हैं कि गाड़ी के भीतर आखिरकार कौन सा पार्ट है वो जो खराब है, और वो भी जब सी डी एस उस पर सवार हो तो क्या उस हेलीकॉप्टर की जांच नहीं हुई होगी?
बिल्कुल। हम्म हम्म
और जांच हुई होगी तो क्या जांच के पैमाने पर वो हेलीकॉप्टर अगर खरा नहीं उतरा तो, तो फिर उसको उड़ान भरने की इजाजत क्यों मिली? और अगर आसमान में उस तरह की तकनीकी दिक्कत आई तो फिर इतने बड़े हेलीकॉप्टर का अगर हम जिक्र कर रहे हैं, जो हेलीकॉप्टर खासतौर पर अगर प्रधानमंत्री उस पर सफर करते हैं और देश के
जी बिल्कुल, बड़े अधिकारी भी सफर करते हैं। तिलक जी की बात को मैं पूरा कर देता हूं। बिल्कुल स्पष्ट और बिल्कुल साफ बात और बिल्कुल सटीक बात कि जब देश के प्रधानमंत्री भी उस पर सफर करते हैं, सेना के बड़े अधिकारी भी उस पर सफर करते हैं, तो क्या जब वो हेलीकॉप्टर उड़ा होगा अपने गंतव्य स्थान के लिए तो क्या उसकी जांच नहीं हुई? क्योंकि यहां पर दर्शकों एक बाकायदा एक पूरी टीम होती है, टेक्निकल टीम होती है, सिक्योरिटी के लिए टीम होती है जो उस हेलीकॉप्टर को जांचती है, उस हेलीकॉप्टर पर पूरी नजर बनाए रखती है कि क्या ये उड़ने के लायक है या फिर क्या सुरक्षा के स्टैंडर्ड जो है इसमें सब पूरी तरह से लैस है, ये सब कुछ होता है। लेकिन इसके बावजूद अगर ये हादसा होता है तो बिल्कुल सवाल होगा, और सवाल बिल्कुल जायज है, जैसा कि तिलक जी ने कहा, बिल्कुल सवाल जायज है कि आखिर कब तक इस तरीके से हमारे देश के पायलट, हमारे देश के क्षमतावान लोग इस तरीके से हमारे बीच से जाते रहेंगे और हम सवाल ना करें। बिल्कुल करेंगे, क्योंकि एक चीज याद रखिएगा दर्शकों, शूरवीर शौर्यवान लोग हमारे बीच से जरूर जाते हैं, लेकिन वो अपनी जो उनका नाम है वो हमेशा के लिए अमर कर जाते हैं। जनरल बिपिन रावत साहब छह साल पहले चीता हेलीकॉप्टर भी क्रैश हुआ था जिससे वो लड़े थे और उससे निकलकर बाहर आए थे। सी डी एस बिपिन रावत साहब के रूप में देश ने आज एक महान योद्धा, अप्रमित सेनापति, सुधारवादी नायक और एक दूरदर्शी सैनिक को खो दिया। अंतिम प्रमा अंतिम जो प्रणाम है वो मैं मां भारती के बहादुर सपूत जनरल बिपिन रावत साहब को करना चाहूंगा, उनकी धर्मपत्नी को करना चाहूंगा और उस हेलीकॉप्टर में मौजूद अन्य ग्यारह लोगों को करना चाहूंगा। और इसके साथ ही साथ दुआएं पूरे देश की हैं, प्रार्थनाएं पूरा देश कर रहा है। हमारे जो अधिकारी इस वक्त मिलिट्री हॉस्पिटल में भर्ती हैं वेलिंगटन में, और पूरा देश उनके लिए प्रार्थना कर रहा है, पूरा देश उनके लिए दुआ कर रहा है। बाकी आज इस दुख भरी, इस दुखदाई खबर को आप सबके सामने प्रस्तुत किया, उसके लिए मैं माफी चाहूंगा। लेकिन एक बात, जनरल बिपिन रावत साहब हमेशा हमारी किताबों में, शौर्य गाथाओं में अंकित होते रहेंगे, क्योंकि महान योद्धा यूं ही खत्म नहीं होते, महान योद्धा तो हमेशा सदैव अमर रहते हैं। शुक्रिया।